हेलो फ्रेंड्स विल्कम बैक आज की इस वीडियो में हम मेंसी रशान चैप्टर की प्रैक्टिस सेट 7.4 सॉल करने वाले हैं वीडियो शुरू करने से पहले अगर अपर तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फिलीज सब्सक्राइब टोवर चैनल एंड प्रेश दिवल एकॉन फॉर इस अपडेट इसलिए शिरू करते हैं सो प्रैक्टिस सेट 7.4 तो हमें इसमें करना क्या है प्रैक्टिस सेट 7.4 में हमें एरिया ओफ सेग्मेंट फाइंड करना है एंड एरिया ओफ सेग्मेंट किसे कहते हैं फॉर एक्जेम्पल हमारे पास एक सर्कल है और उस सर्कल पर हमने एक कॉट ड्रॉख किये किसी भी तरह करने पर क्या होंगा कॉट ड्रॉख करने पर जो हमारा सर्कल है वो दो डिफरेंट पाट में डिवर्ड हो जाएंगा ठीक जो छोटा हो रहेंगा वो माइनर सेगमेंट और जो बड़ा रहेंगा वो मेजर सेगमेंट ठीक है तो इस इस सेगमेंट का एरिया किस तरह से मेथाड है एक्चुल में वह है तो एक ही लेकिन हम उसे दो डिफरेंट टाइप से कंसिडर करते ठीक है फॉर फर्स फर्स्ट बन इस कि जैसे कि इससे पहले हमने एर्या और सेक्टर पढ़ा ही है ठीक है ना जैसे कि एर्या और सिक्टर सपोर्स हुआ हैं शिंटर ओ है और यहाँ से हमने दो लाइड में ड्रेश किया ठीक है अब और लो से थो ओ ली स्क्रीयर informien स्वस्ट कि एक सेंट सेंट्ञ digging करना होंगा ठीक करना होंगा में कि अ क्रना होंगा हमें एरे ऑफ्रैंगल को सब्ट्राइक करना होंगा डैन area of sector minus area of triangle okay as we know the formula of area of sector that is sorry theta by 360 into pi r square minus and we also know the area of triangle but अगर आपने consider किया होंगा ठीक है अगर आपने observe किया होंगा तो जो हमारा triangle बनेगा area of sector में जो भी triangle बनेगा वो कैसा होंगा वो isocellus triangle होंगा क्योंकि उसके हमेशा दोस्डेव साइड है वो दोने भी circle के radius होंगे और circle के radius क्या होते है हमेशा इकवल होते है तो isocellus triangle का area का फॉर्मुला है वन बाइटू आर स्केल साइन ठीट है ठीक है तो इसका यूज करके हम value find कर सकते है ठीक है तो यह हमारा होगा पहला method पहला method क्या है area of segment find करने के लिए हमें क्या करना होंगा area of sector में से area of triangle को subtract करना होंगा and we get the area of segment अब जो दूसरा method है वो इसी से related है जैसे कि अब यह जो उसमें अगर आप कॉमन ले ले लिए यहां के बचेंगा ऊपर बचेंगा ठीटा उसके साथ में पाई अपॉन 360 माइनस और स्कूर तो हमने कॉमन ले लिया नुमेटर में बचा साइन ठीटा और डिनामेटर में बचा टू कि यह जो है यह हमारा यह जो है डारेक्ट फॉल्मूला यूज करना यह हमारा सेकंड में ठाड़ है तो अगर आपने अब्जर किया होंगा तो आपको दीख रहे कि दोनों तो एक ही बात है आप इस तरह सौल करो ठीक है तो आप जिस तरह से चाहिए उस तरह से सौल कर सकते हो नाँ वी गेट एक्जाम्पल्स अफ प्रैक्टिस सेट 7.4 ओके तो प्रैक्टिस सेट 7.4 क्वेशन नमबर वन क्वेशन गिवन है इन फिगर एस जा सेंटर ओफ सर्कल एंड एंगल एबिसी इस 45 डिगरी ओके एंड एसी सेवन अनटरूट तू सेंट्प्रीम्प्र फाइंड एरे ओसेंड में बी एक्षि तो यहां पे हमें एरे ओसेंड बीएक्षिज फाइंड करना है और एसी की लेंद्ध हमें देखर है सेवन अन तो प्रफोटिफाइब करते हैं तो जो टेस्ट बुक में अंसर है उसके इसाफ से हमारा अंसर डिफरेंट आएंगा अगर हमें आंसर टेस्ट बुक के आपको यह से इसाफ से एक सर्कल का रेडियस है तो है आपको प्रफॉटिफाइब लेते हैं तो आपको जो एंगल ए मिलेंगा वह नाइनटी का मिलेंगा युद्फ आपका अंसर जो चेंज हो शकता है ठीक है लेकिन आप सॉल्ट तो सभी करोंगे ए अंसर चाहिए तो आपक 2 cm okay now we have to find the area of segment d xc okay some formula is occurring in direct jisica mena koo batata mahi paas dho method hai aap koi bhi use kar sakti ho some direct formula is karengi r square is equal to theta pi upon 360 minus sine theta upon 2 okay so that is equal to how many radius given is 7 under root 2 square okay and theta ki value hame lenge 45 degree pi ki value hame lenge 3.14 upon 360 minus sine 45 upon 2 okay so that is equal to 7 to square kytna hootah 49 hootah hai okay so seven ka square hame lenge 49 roti nine hai hai or a be made a root two kai square hai okay yeah so abhi i se aisi rane du roo rute 2 kai square my chai tab solve vika sakti hole root square root say square cancel ho बचेंगा तो एक दन यहां पर 45 गर हम नाइट 360 से डिवाइड करते हैं तो अगर आपको यहां पर नहीं समझ रहा है तो आप क्या कर सकते हो इसे पहले 15 से डिवाइड कर सकते हो फिर और नमबर बचेंगा तो अगर आप बचेंगा तो आप आपको बचेंगा तो फिर आप 45 से 360 को डिवाइड कर सकते हो यह गेट ओके माइनस साइन 45 हमें पता है साइन 45 कितना होता है वन बाइड रूट टीके तो यह तो अब हम क्या करेंगे 49 इंटो बाहर रहने देंगे टू से मल्टिप्लाइ करेंगे उससे ओके सो 49 इंटो टू से से मल्टिप्लाइ करेंगे तो यह हो जाएंगा अब यहां बच्चा वन बाइड रूट तो जब भी डिनामेटर में रूट की वैलू आती है तो हम आपर उसकी वैलू पूट नहीं करते क्यों क्यों कि यहां पर हम इसकी वैलू पूट करेंगे तो पॉइंट में आ जाएंगा और एक पॉइंट वाले नंबर से हम होता है और बन से मल्टिप्लाइं करने पर वाले वैलू चेंग नहीं होती है ओके तो वी गेट 49 इन ब्रैकेट अगर आप 3.14 को फोर से डिवाइड करोंगे देन अब यहां पर दिखें निचे कहा है रूट 2 इंटो रूट 2 तो क्या हो जाएंगा वो माइनस रूट 2 इंटो रूट 2 रूट 4 दैट इस 2 ओके और उपर 1 इंटो रूट 2 हम करेंगे उपर रूट 2 की वैलू निखेंगे और रूट 2 की वैलू आती है 1.414 पॉर संथिंग अब देखें यह जो वैलू है ना 1.414 हमने सिर्फ तीन तक लिए यहां पर सतों जिए इसके और भी नमबर आते हैं ठीके आप जितने आगे जाएंगे आपको जो अंसर उतना करेक्ट आएंगा आप जितना पहले तक छोड़ देंगे आज का आंसर जो 149 इन ब्रैकिट 0.785 माइनस इससे आप 2 से डिवाइट करते 1.414 को तो वन पॉइंट है जोगी छोटा नमबर है तो हम जिरो पॉइंट लेंगे तो जिरो पॉइंट लेंगे तो जिरो पॉइंट लेंगे हम डारेक्ट दू नमबर को एक साथ आड़ कर सकते हैं यह 14 ठीके यह कितना मिला हमें 0.707 ओके देन हम क्या करेंगे इन दोनों नमबर की सब्ट्रैक्शन करेंगे ओके सो दैट इस इक्वल तो 49 इन टू अब यह 5 है 5 मिन 7 नहीं जाता है तो मैं आप इससे लिंग यह हुजाएंगे 15 15-7 that is 8 और 7-0 7 7-7 0.00 that is 0.078 क्या करना है आपको 49 से multiply करना है 0.078 को ओके multiply करने पर आपको answer मिल जाएंगा that is 3.822 cm इस तो गया ठीक है अब टेस्ट बुक में जो answer है वो 3.722 cm हो सकते है टेस्ट बुक में थोड़ा सा mistake हो गई हो यहां तो मनें जैसे कि यहां पर गाता है जो root 2 की value है आप जितने जादे नमबर लेंगे उत्ता आपका answer perfect आएंगा ओके तो इस तरह से आपको इसे solve करना था विजिए दिखवार answer then next one question number two question given in figure who is the center of circle and measure of arc is PQR यह PQR का इसका measure हमें given है 60 degree ओके and OP is 10 cm यह radius of circle हमें 10 cm OP given है ठीक है OP और OR equal होता है था हम यहां पर लिख सकते दोलों भी 10 cm के है find the area of shaded region याने कि हमें area of segment find करना है जो कि shaded region आपको दिख रहा है और यहां पर हमें देखो mention की गई है पाई की value 3.14 और root 3 की value 1.73 ओके इस तरह से अगर value mention है तो हमें वही value लेना होता है ओके so solution solution में हम क्या लिखेंगे measure of arc हमी given है और PQR अब measure of arc और central जो angle होता है वो equal होते है तो हम लिख सकते measure of arc is equal to theta is equal to 60 degree ओके और हमें PK के value देख रहे तीक और QR equal होते है जो के radius of circle भी है that is 10 cm तो हमें radius of circle मिल गा 10 cm हमें theta मिल गया 60 degree तो हमें गया area of segment find करना है so area is equal to area of segment का formula लेंगे that is r square is equal to pi theta या theta by लिख सकते हम 360 minus sin theta by 2 okay so values put करेंगे 10 का square in bracket pi की value 3.14 लेना है और theta की value कितने है 60 upon 360 minus sin 60 upon 2 okay so that is equal to 10 का square 100 3.14 into 60 से 360 की दिवाट करेंगे 36 होता है that is 3.14 by 6 minus sin 60 sin 60 की value कितने होती है root 3 by 2 तो हम यहापे लिखेंगे root 3 by 2 into यह वाला 2 okay so that is equal to 100 into 3.14 by 6 minus root 3 की value में question में गिवन है 1.73 upon 4 अब देखें यहापे 100 है 100 से हम यह दोनों यह दोनों values को multiply करेंगे okay जब हम 100 से multiply करेंगे तो यह point है ना तो यह point दो step आगे सार्ग जाएंगा यानि कि यह value कितने हो जाएंगे यह जाएंगे 314 by 6 और इसे भी multiply करेंगे तो यह जाएंगा 173 by 4 ओके अब हमें इसे solve करना है बस so 3.314 का मैं 6 से divide करना है इस इसी division है आप बिल्कुल कर सकते हो आप करूंगे तो आपको अंसर मिलेंगा है आप यह 52 पॉइंट अब यह 333 चलते रहेंगा तो आपको क्या करना है बस जाएंगा नहीं लिखना है दो ही लिखना है ओके माइनस अब 173 को आप 4 से multiply करोंगे तो आपको यह value मिलेंगी 43.25 ओके बस इनका subtraction करना है और आपको आपकी value मिल जाएंगी so that is 52.33 43.25 तेरा 8 हो जाएंगा यहां बच्चे कर 2, 2 में से 2 क्या 0 12 में से 3 क्या तो 9 that is area of segment is equal to 9.08 cm square so इस तरह से आपको इसे solve करना था देन नेक्स्ट वन कोशन नमबर 3 कोशन गिवन है इन फिगर इफ ए इस सेंटर ऑफ सरकल एंगल पी आर इस 30 डिग्री एंगल पी यार में एंगल ए देखर है 30 डिग्री अब यहां पर सिर्फ 7.5 गिवन है सेंटीमिटर गिवन है यानि कि हम सिर्फ यूनिट लिखेंगे ओके यानि कि जो शेड़े डिजन दिखर है आपको उसका हमें एरिया फाइंड करना है ओके सो सुलूशन में हम सबसे पहले गिवन लिख देते हैं याट इस एपी इस दे रेडियोस अफ सरकल याट इस स्मॉल आर इस इक्वल तो 7.5 एंगल पी ए आर हमें गिवन है याट इस हमें ठीटा गिवन है 30 डिग्री ओके सो हमें एरियोस सेग्मेंट फाइंड करना है याट इस कैपिटल ए इसका हमें पास फॉर्मुला गिवन है आर इसक्वर इस एक्वल टू पाइ टीटा अपॉन 360 माइनस साइं ठीटा बाइ 2 ओके हम यहाँ पे आर की वेलू पुट करेंगे आर इस 7.5 का स्क्वर इंटू पाइ खी वेलू में पुट करेंगे 3.14 ठीटा की वेलू 30 अपॉन 360 माइनस साइं साइं 30 अपॉन 2 को सो जो सेवन पॉυχ依 का में स्क्वर चाहिए तो हम क्या करेंगे हम 75 एक हुए का स्कुरugar लेंगे थो तो 75 का इस्क्राम हमें मेलेंगा है 56 25 ओके अब एक के बाद पॉइंस का इसको करने पर हम क्या करा हैं दूके बाद पॉइंट लगा जाएंगे दैध 556.25 यह स्क्राइब यहां पर हमें से स्ल्ट करना है तो त्री बंजार 3-3 तूजा 6-102 मिल जाएगा यानि कि में यह त्ली पोइंट वन पॉर अपॉर अपॉर वन चैनल साइन ठर्टी साइन ठर्टी में पता है कितना होता है वन राइट वहता है तो बंगा टू इन टू तो अब क्या करेंगे multiply करना हमें 56.25 को 3.14 से ओके अब देखो जब आप multiply करेंगे तो आप 56.25 इंटो 3.14 करोंगे और आपको जो result मिलेंगा आप क्या करोंगे result में यहां दो के बाद point है यहां दो के बाद point है यानि कि आप 4 नंबर के बाद point लगाओंगे एंड यू गेट दा अंसर 176.625 अपन 12 माइनस 56.25 अपन 4 ओके अब बस हमें इसे simplify करना है अब देखें यहां पर 4 है यहां पर 12 आप cross multiplication करेंगे यहां point है तो आपका calculation थोड़ा सा hard होनो तो आप क्या कर सकते हो आप यहां पर LCM दे सकते हो यानि कि इस तरह से करने पी क्या हो जाएंगा यह हो जाएंगा 176.625 माइनस 3 से मल्टिप्लाइ 3 5 15 के 5 करी 1 3 2 6 प्लस 1 7 3 6 18 के 8 करी 1 3 5 14 प्लस 1 16 दो के बाद point है तो दो के बाद point अपन 4 3 12 12 तो यह 12 कम्बाइन हो जाएंगा ओके अब आपको क्या करना है आपको इंदरों सब्ट्रेशन करना है और उससे 12 से डिवाइट करना है ओके तो क्या है 176.625 एंड 50 168 .75 5 के 5 अब 12 में से 5 गया 7 यहां हो गया 5 यहां से क्यारी लिया 15 में से 7 गया 8 पॉइंट अब यहां 5 बचा यहां से इसने एक लिया 15 में से 8 गया 7 अब यहां बचा 6 6-6 0 0 so that is equal to 7.875 is divided by 12 तो इसे हमें 12 से डिवाइट करना है ओके 7.875 अब देखिए 7 जो 12 से छोटा है तो हमें दो नमबर लेना होंगा that is 7 8 और पहले पॉइंट भी है तो उपर क्या लग जाएंगे उपर लग जाएंगे जिरो पॉइंट ठीक है अब 78 को में डारेक्ट तूस 12 12 के टेबल 78 बार जैने के 78 आया तक पढ़ेंगे ठीक है सो अम लेंगे 12 6-72 कितना बच रहा है 6 बच रहा है फिर आप लेंगे 12 5-60 फिर बार फिर अगें 12 6-72 कितना बच रहा है 3 बच रहा है फिर अगें 12 तूसा 24 तो पॉइंट के बाद के तीन नंबर सफिशेट होते उसके बाद में आप सौस नहीं भी के तो भी चलेंगा डैट इस वी गेट आंसर जिरो पॉइंट 6562 ओके विचिज अवर रिक्वाइट एरिया ओफ सेगमेंट तो इस तरह से हमें इसे सौल करना था अगर आप इसको आगे और सौल करते हो ता को क्या मिलाएंगा यहां पे 6 मिलेगा एंड जिरो करने पर ट्वेल 560 आप यहां पर कंप्लीट इसे डिवाइट कर सकते हैं यहां पर 625 आप ले सकते हो ओके विचिज अवर रिक्वाइड आंसर एंड रिमेनिंग कुशन कुशन नमर 4 & 5 आप इस साइड वाली वीडियो पर टच करके देख सकते हो अब आपने आप पहुच्छी चुके हो तो वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और जाने से पहले नीचे दिया आकउन पर टेश करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब सरूर कीजिए तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक्स पर वाचिंग